अगर आप उनके फैन है तो इस वीडियो को अंतक जरूर देखियेगा उनका रियल नेम है मानाव गोहिर उनका निकनेम है मन्नो 9 नवेंबर 1974 में गुजराट की सुरेंद्र नगर में उनका चनम हुआ था उनका जुराइक साइन है स्कॉपियो साल 2020 में उनका रियल एज है 46 उन्होंने गुजराट की बरोद्रा हाई स्कूल से अपनी स्कूलिंग कम्प्लीट की है स्कूलिंग कम्प्लीट करने के बाद उन्होंने कॉम्मर्स में ग्राज़िशन के डिग्री कम्प्लीट की और बाद में एम्बिय के डिग्री हासिद के एम्बिय कम्प्लीट करने के बाद मानफ मार्केटिंग कंसर्ट एंसी फो में काम क्या करते थे Profession की बात करे तो वो एक actor और model है मानव के acting journey शुरू हुई जब उन्होंने Man of Gujarat का crown जीता था इसके बाद ही उन्होंने films और TV serials में audition दिना शुरू किया उन्होंने TV serials Cats के साथ TV industry में अपना debut दिया था इसके बाद वो TV serials शुरिया में supporting role के तोर पर नज़र आये थे इसके बाद उन्हें कई serials में देखनी को मिला जैसे की कहानी घरगर की, कुसम, कसौड़े जंदिगी की, मंसा, आयुशमान, सार्थी, नागिन, तेनली रामा, राधा कृष्ण और केसर इनंदन अभी वो स्टाफ लास्ट की शोय शादी मुबारक में कीटी की किर्दान में नज़र आ रहे हैं जहां पर उनका performance और आजश्री ठाकुर के साथ उनका chemistry दर्शप को बेहत पसंदा रहा है सीरियल्स के इलाबा वो फिल्मों में भी काम कर चुकी है उन्होंने साल 2013 में गुजराटी फिल्म सब्तपगी के साथ फिल्म इंडूस्ट्री में अपना दिब्यूट दिया था इसके इलाबा वो कई बॉलिट फिल्मों में भी नज़र आ चुके हैं जैसे कि सूपर थर्टी और बागी थी मानफ की फैमिली की बात करे तो उनका पिता का नाम है विजय गोहिल और मा का नाम ही सुधा गोही मानफ की एक बड़ी पहन भी है उनकी पोस्टल लाइफ की बात करे तो साल 2004 में मानफ ने टीवी आक्टिस शोयतर कवत्रा शे शादी की थी अभी उन दोना का एक बीटी भी है जनका नाम ही सहरा उनकी सैलिडी की बारे में बात करे तो पार एपिसोड के लिए मानफ 65,000 रुपीज लेते है और पार तर्ण के लिए 2,00,000 उनका ने टोर थे 27 करोर उनके पास सुजो की इंचूडर बाइक है जिसका कीमा थे 1,30,000 रुपीज और उनके पास हॉन्डा सीटी कार है जिसका कीमा थे 15,00,000 इस वीडियो में आप देख सकते हैं उनके घर की इंटेरियर डिजाइन अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेर ज़रूर कीजिएगा और अगली वीडियो में आप किसका लाइफस्टाइल देखना चाहते हैं कमेंट करके हमें ज़रूर बताईए अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो कमेंट लाइक ज़रूर करना फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में